हलो दोस्तों कैसे हो आप मैं हूँ इवेक सिंग और टेक्नो वेक्सर के दोस्तों एक और वीडियो में आपका स्वागत है आसूस जैनफोन मैक्स प्रो एंवन ये मुबाइल ने भी कमाल कर दिया है दोस्तों मिल तो रहा नहीं है फ्लेश सेल में आता है Xiaomi की तरह जो Note 5 Pro था उसकी तरह Xiaomi के मुबाइल की तरह फ्लेश सेल में आता है दोस्तों वैसे ही 5-6 सेकंड में चले जाता है हर कोई खरीदना चाहता है क्योंकि बहुत सारे स्पेसिफिकेशन इसका Note 5 Pro से बहुत ज़्यादा अच्छा है दोस्तों तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अभी अगर अभी आप खरीदना चाहते हो तो कैसे खरीद सकते हो Asus Zenfone Max Pro M1 वो भी Flipkart से नहीं कहीं और से Online ये जानने के लिए कि इसे कैसे आज अभी के अभी आप आई कर सकते हो बिना 17 तारीक वाला Flash Sale का वेट किये हुए ये वीडियो दोस्तों लास तक देखें और पसंद आया तो Like, Comment और Share भी करना दोस्तों तो दो मिना वेट टाइम वेस की वे चलते हैं तुरंद वीडियो की तरफ दोस्तों Let's get started दोस्तों हमारे वीडियो स्पानी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को ज़रूर दबाएं पहले दोस्तों लोग ऐसा सोचते थे कि शाउमी के फोन सी स्पेसिफिकेशन में वो आपको स्पेसिफिकेशन दे सकते हैं कम बजट में जो और कोई दे नहीं सकता लेकिन दोस्तों असूस ने वो बैरियर को तोड़ा है और उन्होंने Zenfone Max Pro M1 में वो सारे स्पेसिफिकेशन दीए हैं जो Xiaomi ने दिये थे अपने Note 5 Pro में, मैं ऐसा कहूँ कि उससे कम कीमत पर उससे ज़्यादा अच्छ है specification दिये हैं, अगर आप camera और fast charging छोड़ दो, तो Asus Zenfone Max Pro M1 कहीं ज़्यादा अच्छा है, मैं यह नहीं कहीं रहा हूँ कि इसके बराबर है, कहीं ज़्यादा अच्छा है Note 5 Pro से, और लोगों को यह पता भी है, camera खराब भी नहीं है दोस्तों, Note 5 Pro से अच्छा नहीं है, लेकिन camera बहुत अच्छा है, अपनी category में, 11000 की category में उसका camera बहुत अच्छा है दोस्तों, तो अगर वो चीज़ें छोड़ जिए हैं, दो एक चीज़ें, तो मुझे लगता है Note 5 Pro से बहुत अच्छा है यह, और problem यह हो गया है कि flash sale में मिल नहीं रहा है, किसी को हर किसी को चाहिए, phone 3GB, 4GB, 5GB, 6GB वाला तो आया नहीं, sorry, तो 3GB और 4GB वाले RAM वाले variant आये हैं, और अगर आपको खरीदना है दोस्तों, तो मैं आज आपको बताने वाला हो कहां से आप ले सकते हो, दोस्तों, अभी के अभी, तो अगर आपको 17 तरीक के sale में ही खरीदना है, और आप जानना चाहते हो कैसे खरीद, अगर आप मेरे तरीके से लोगें, तो आपको 2000 रुपे जादा देने पड़ेंगे, जो उसका 4GB वाला वेरियंट है, तो अच्छुली आता 13,000 में है, तो ये 14-15,000 में आपको 12-2000 एक्स्रा देकर आप खरीदना चाहते हो, तो आप खरीद सकते हो, क्योंकि Redmi Note 5 Pro भी 15,000 कही है, और ये भी आपको 14-15,000 में वही वाला वेरियंट आपका Note, Asus Zenfone Max Pro M1 का मिल जाएगा, 14-15,000 में, वो प्राईज उपर नीचे हो रहा है, आप एक बाद चेक कर लेना उसको, दोस्तों, अगर आप Flip Card से ही बाई करना चाहते हो, सेल में ही, तो आप यहाँ पर मैंने उपर आपको काड दिया है, आप उसको refer कीजिये वीडियों को, और देखिए कि कैसे आप बाई कर सकते हो, यहाँ आपको देखिए वो, क्या कहते हैं, ओर्टो बाई वाला सिस्टम चलता नहीं है, सब फेक है, सब पेड है, और उसके बाद सिंपल सा एक स्टेप है, जो आपको स्टेप जैसे बाई करते हो, वही करना है, तो उपर काड मैंने दिया है, उससे आप देख सकते हो, कैसे कर सकते हो, क्या के चीज़ आपको जरूरी है, लेकिन अगर आप 17 तरीका वेट नहीं कर सकते सेल का, और आपको अभी खरीदना है, 4GB, 64GB वाला, 4GB, 64GB वाला वेरियंट, आपको अभी खरीदना है, 15,000 मैक्सिमम उसका प्राइज होगा, और 15,000 में आपको जैनफो, सारी, शाओमी का Redmi Note 5 Pro भी मिलता है, तो अगर आप compare करोगे, तो Zenfone के features ज़्यादा अच्छी है, तो खरीदना चाहते हो, तो आप जा सकते हो, दोस्तों, ebay.com पे, ebay.com आपको पता है, वहाँ पे जाए, लिंक दिया है मैने नीचे, आप वहाँ से जाके बाई कर सकते हो, नहीं से मुझे कुछ मिलने वाला नहीं है, मैंने आपको support करने के लिए खाली लिंक दिया है, अब वहाँ से नहीं, तो बाहर से भी जाके खरीज सकते हो, मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है उसमें, तो वहाँ से आगे अगर आप 15,000 में खरीदना चाहते हो, 4GB, 64GB वाल, वैसे भी 13,000 तक आता है वहाँ पे, और अगर अभी के अभी चाहिए, और शौर शॉट चाहिए अगर आपको, तो आप वहाँ से खरीज सकते हो, तो ebay.com से आप दोस्तों खरीज सकते हो ये फोन, अगर आपको खरीदना है, यही बताना था आपको, अगर अभी खरीदना है ने, तो मेरे हिसाब से आपको, flip card के सत्रे तरीके sale का वेट करना चाहिए, और वहाँ से आक एक बाट ट्राइ करना चाहिए, अगर 4-5 बार, मेरे खल से एक आप महीने में आ जाएगा, और comment section में बताइए, क्यों अच्छा नहीं लगा, और मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कीजी, अपने दोस्तों को बताइए, कहां से आप खरी सकते हो, और subscribe करने के लिए दोस्तों को कुछ करना नहीं, नीचे आप देखो, मेरा आपको vector image दिखेगा, गोल ऐसा circle में, side में, वहां से आप subscribe कर सकते हो, मेरे चैनल को और support कर सकते हो दोस्तों मुझे, आपके support की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए, जैहिन!